नमस्कार, मैं हूं आपके साथ rakhi Lamba और आप देख रहे हैं News Express. तो क्या maharashtra में सरकार गिरने वाली है? क्या साल 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी को maharashtra से बड़ा झटका लगने वाला है? आपने अमूमन तौर पर यह सुना होगा कि बीजेपी चुनी हुई सरकारों को गिराने का काम करती है और कई राज्यों में इसके उदाहरण भी देखे होंगे, लेकिन maharashtra में कहा जा रहा है कि बड़ा खेला होने वाला है। आज शाम 4 बजे तक Shinde गुट के 40 विधायकों को अयोग्य ठहराने के मामले में सुनवाई होगी। विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर ये सुनवाई करेंगे और कहा जा रहा है कि सुनवाई के दौरान बड़ा झटका लग सकता है प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को, Shinde गुट को और इसी के साथ साथ डिप्टी सीएम बने देवेंद्र फडणवीस को। जी हां, आज बहुत बड़ा दिन maharashtra की राजनीति में। शिवसेना में दो गुट हुए थे। बाला साहेब ठाकरे की शिवसेना, जिनका एक लंबा सफर रहा, उस शिवसेना को तोड़कर दो गुट कर दिए गए थे। एक गुट है उद्धव ठाकरे यूबीटी और एक है Shinde की, eknath shinde जो अभी मुख्यमंत्री है, उनकी शिवसेना। जिसके बाद उद्धव ठाकरे कोर्ट पहुंचे थे और सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला विधानसभा अध्यक्ष के पास छोड़ दिया था। हालांकि अब ये खबरें आ रही हैं कि उद्धव गुट की तरफ से यह कहा जा रहा है कि स्पीकर ने फैसला फिक्स कर दिया है और हो सकता है कि Shinde गुट के ही पक्ष में यह फैसला आए। अगर यह फैसला Shinde गुट के पक्ष में नहीं आता है तो क्या maharashtra में सरकार गिरने के बाद क्या होगा? बीजेपी के पास क्या प्लान बी है? यह कहा जा रहा है कि बीजेपी ने इसके लिए भी प्लान बी तैयार कर लिया है। लेकिन इसके अलावा यह भी खबरें हैं कि स्पीकर ने पूरे तरीके से आश्वस्त किया है। सूत्रों के हवाले से खबर है कि फैसला Shinde गुट के पास ही आएगा, उनके हक में ही आएगा। इन खबरों के बाद maharashtra की राजनीति और भी ज्यादा गर्म हो गई है और बयानबाजी दोनों तरफ से चल रही है। उद्धव ठाकरे भी इसी बात को दोहरा रहे हैं कि हो सकता है कि पहले से ही फैसला फिक्स कर लिया हो, लेकिन 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले अगर maharashtra में बीजेपी की सरकार गिर जाती है तो एक बहुत बड़ा उदाहरण सेट हो जाएगा कि चुनी हुई सरकारों को गिरवाने का काम जो बीजेपी करती है उसके बाद भी न्याय की एक उम्मीद है। बहरहाल फैसला राहुल नार्वेकर को करना है, विधानसभा अध्यक्ष हैं। देखना होगा कि Shinde समेत 39 विधायकों की अयोग्यता मामले में फैसला किस गुट के पक्ष में आता है। आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। नमस्कार।